Hello everyone, I welcome you all to spoken English hub. This is deepak tiwari और इस वीडियो में हम लोग पॉलिटी की शुरुआत करने जा रहे हैं। पॉलिटी में सबसे पहले हम कॉन्स्टिट्यूशन को जानेंगे, संविधान को जानेंगे और इसमें जो हम भाषा यूज़ करेंगे वो हिंदी और इंग्लिश का मिक्सअप करेंगे, यानी कि हम इंग्लिश भाषा का यूज़ करेंगे ताकि हिंदी मीडियम वाले भी समझ पाएँ और इंग्लिश मीडियम वाले भी समझ पाएँ, क्योंकि हमारा मेन फोकस यहाँ अंडरस्टैंडिंग पे होगा, ना कि लैंग्वेज पे। ठीक है, तो हम दोनों का को कंबाइन करके समझेंगे ताकि दोनों भाषा वाले लोग इसे आसानी से समझ पाएँ। तो सबसे पहले हम संविधान को जानेंगे और फिर इसके बाद हम आखिरी चीज़ों को, अगले आगे की चीज़ों को हम देखेंगे। ठीक है, तो ये कुछ एक फ़ोटोज़ है हमारे पास, जैसे ये देखिए, ये ड्राफ्टिंग कमेटी की फ़ोटो है। यहाँ पे बाबा साहब अंबेडकर हैं, भीमराव अंबेडकर जी, और बाकी इनके टीम मेंबर्स के लोग हैं जो कि ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन थे भीमराव अंबेडकर प्रारूप समिति के। और उसके बाद ये अपने संविधान सभा के सदस्य लोग हैं सारे लगभग यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे, आ, संविधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हैं और ऐसे भी सब लोग यहाँ पे जाने पहचाने ही हैं। ठीक है, आ, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद, इस तरह से लोग सब इसमें हैं। यहाँ पे नेहरू जी यहाँ पे, तो इस तरह से लगभग सभी लोग इसमें बैठे पड़े हैं। साथ ही साथ ये संविधान सभा में हमारे पंद्रह महिला सदस्य थीं, तो उन्हीं सदस्यों में से हैं ये लोग, ये महिला सदस्य हैं जो संविधान सभा में थीं। और ये उस समय की असेंबली है, अपनी सभा है जो संविधान सभा थी उस समय की। ठीक है, यहाँ पे पंडित नेहरू है, कुछ बोल रहे हैं। यहाँ पे सरदार पटेल हैं, यहाँ बैठे हुए हैं। इस तरह से बाकी सब लोग यहाँ पे हैं। और यहाँ पे भी कुछ ऐसे हैं, सरदार पटेल हैं, नेहरू जी हैं और बाकी सब लोग इधर हैं। ठीक है, और ये हैं बी एन राव, बहुत ही प्रसिद्ध व्यक्ति, बहुत ही फेमस इंसान, बहुत ही दिमाग वाले इंसान। इन, इनको संविधान सभा का सलाहकार बनाया गया था, संविधान सभा का। ठीक है, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक डाक टिकट भी जारी किया था इनके सम्मान में 1988 में। और ये इंटरनेशनल कोर्ट जो है, आ, हेग में है, नीदरलैंड की राजधानी द हेग में, वहाँ पे जज बनने वाले भी प्रथम भारतीय थे। ठीक है, तो बहुत ज़्यादा ज्ञाता थे कानून के ये, तो ये भी इन, इनके बारे में है। तो यहाँ पे बेसिक कुछ एक फ़ोटोज़ दिखाया मैंने, जिससे आपको बेसिक एक आइडिया लगे, संविधान के बारे में कुछ यादें आपके पास आए। अब चलते हैं हम नोट्स पे और वहाँ पे देखते हैं। तो यहाँ से हम शुरू करते हैं संविधान को। देखिए, सबसे पहले यहाँ पे ये है कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, भारत का संविधान, हम इसको देखेंगे, समझेंगे। ये पूरा होने के बाद हम आईपीसी को जानेंगे। आईपीसी यानी कि इंडियन पेनल कोड, जो 1860 में आई थी।
तो संविधान शुरू करने से पहले कुछ एक बातें हम जान लेते हैं। जैसे भारत का संविधान बनाने में दो साल ग्यारह महीने और अठारह दिन का समय लगा, ये सब आप लोग जानते होंगे। लेकिन थोड़ा सा हम कंपेयर करते हैं दुनिया के बाकी देशों से, जैसे कि यूएसए, अमेरिका। अमेरिका का संविधान बनाने में चार माह का ही समय लगा था, चार महीने का ही समय लगा था, फोर मंथ्स का। और अमेरिका का संविधान फोर मार्च सेवनटीन एट्टी नाइन को लागू हो गया था और हर साल चार मार्च को ही उनके संविधान दिवस वो लोग मनाते हैं, जैसे हम मनाते हैं छब्बीस नवंबर को हर साल में। साथ ही साथ भारत का जो संविधान है दुनिया का सबसे बड़ा लिखित संविधान है और जो लिखित संविधान नहीं है उनमें सबसे बड़ा जो है ब्रिटेन का है, ठीक है। लेकिन दुनिया का सबसे बड़ा लिखित संविधान भारत का है और दुनिया का सबसे छोटा लिखित संविधान वह यूएसए का है, अमेरिका का है, ठीक है। उनमें काफ़ी कम आर्टिकल हैं, चौबीस ही आर्टिकल हैं और बाकी सब रख दिया गया है विधेयक के ऊपर कि जो भी ज़रूरत होगी उसके हिसाब से कानून उसमें बनता जाएगा। नेक्स्ट वन है यहाँ पे कि जब संविधान बनाया गया तो ऑस्ट्रेलिया के संविधान बनाने में नौ साल नौ महीने से भी ज़्यादा समय लग गया। साउथ अफ्रीका का संविधान बनाने में एक साल एक माह के अंदर में ही पूरा हो गया और कनाडा का भी संविधान बनाने में करीब करीब ढाई साल, दो साल पाँच महीने का समय लगा। तो हमारे संविधान निर्माताओं ने भी कोई बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लिया उस समय के हिसाब से, क्योंकि हमारा संविधान काफ़ी ज़्यादा विस्तृत है, काफ़ी बड़ा है, तो उसके हिसाब से टाइम ठीक ठाक था कहा जाएगा। अब हमारे संविधान को बनाने में जो पैसे खर्च हुए वो करीब चौंसठ लाख रुपए हुए भारतीय रुपया में, और एग्जैक्ट नंबर आप जानना चाहें तो तिरसठ लाख छियानवे हज़ार सात सौ उनतीस रुपये, ठीक है। ये भी किसी वन डे कम्पिटेटिव एग्जाम में मैंने देखा था, ये क्वेश्चन भी वहाँ पे आया हुआ था। नेक्स्ट वन है कि अब हमारे संविधान जब बन के तैयार हुआ तो उस समय कुछ चीज़ें थी इसमें। उससे पहले कुछ टर्म्स आपको बता दूँ। अमेंडमेंट यानी कि संशोधन, अमेंडमेंट का मतलब है संशोधन, ठीक है। और हम इसको संशोधन बोलें तो भी बात एक ही है, तो हम इसको अमेंडमेंट या संशोधन बोल सकते हैं। दूसरा है संसद। संसद शब्द में तीन लोग आते हैं, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति, तो ये शब्द भी आपको पता रखना है, ठीक है। तो देखिए जब संविधान बन के तैयार हुआ ना, उस समय उसमें तीन सौ पंचानवे आर्टिकल थे और अभी, अभी के समय में चार सौ सत्तर से भी ज़्यादा उसमें आर्टिकल लगभग हो चुके हैं। चार सौ साठ लिखा है, मतलब चार सौ सत्तर से भी ज़्यादा आर्टिकल उसमें हो चुके हैं। लेकिन नंबर नहीं बदला है, नंबर आज भी तीन सौ पंचानवे तक ही एग्जिस्ट करता है। लेकिन जैसे मान लीजिए आर्टिकल ट्वेंटी वन है, अब इसमें ट्वेंटी वन का क जोड़ दिया गया। आर्टिकल टू फोर थ्री है, टू फोर थ्री का क, क यानी कि A B C D E ऐसे करके बहुत सारी चीज़ें इसमें जोड़ दी गई है। ऐसे कर करके ये आर्टिकल बहुत सारे हो गए हैं, ठीक है। वरना मेन मुख्य संविधान में वैसे ही थे। तो कहीं भी आपको आर्टिकल दिख जाए ना जहाँ पे उसमें ए जुड़ा हो, बी जुड़ा हो, तो समझ लेना कि वो शुरुआत का पार्ट नहीं है, ये बाद में संशोधन करके अमेंडमेंट करके उसको बनाया गया है। जैसे फिफ्टी वन का ए, फोर्टी वन का ए, ठीक है, ये ट्वेंटी वन का ए, ठीक है, इस तरह से बहुत सारे आपको आर्टिकल मिल जाएंगे।
तो जितने भी आर्टिकल्स हैं वो सारे आर्टिकल्स को बाद में संशोधन करके, अमेंडमेंट करके इनको जोड़ा गया है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो ऐसे ही यहाँ पे है कि शुरुआत में इतने थे आर्टिकल, अनुच्छेद, अब इतने हैं। अगला है भाग। भाग यानी कि पार्ट। शुरुआत में 22 पार्ट्स थे, अब पार्ट्स जो है ट्वेंटी फिफ्थ है, 25 तक हो गया है। लेकिन नंबर इनका आज भी 22 तक ही है, लेकिन जैसे 4 का क, 9 का क, 9 का ख, इस तरह से करके 25 तक पूरे हो गए हैं। अगला है अनुसूची। अनुसूची 8 थी शुरुआत में, शुरुआत में 8 थी, और अनुसूची को बोलते हैं लिस्ट, ठीक है। और अब ये कितनी है, 12 हो गई हैं, अब 12 हो गई हैं। जैसे शुरुआत में 8 थी, पहला संविधान संशोधन करके 9वां जोड़ दिया गया भूमि सुधार, फिर इसके बाद बावनवां संविधान संशोधन करके 10वां जोड़ दिया गया दल बदल कानून के लिए, फिर 73वां संविधान संशोधन करके जोड़ दिया गया 11वां नंबर पंचायत के बारे में, फिर 74वां संविधान संशोधन करके जोड़ दिया गया नगर पालिका के बारे में, तो 12वां नंबर जोड़ दिया गया। तो इस तरह से 12 जो है अनुसूची भी बन गई है। ये सब क्या होते हैं अनुसूची को हम बाद में जानेंगे। शुरुआत में हम भाग को जानते हैं। जब हम भाग को जानेंगे ना तो साथ में आर्टिकल भी खत्म हो जाएगा, और फिर हम यहाँ की अनुसूची भी जान लेंगे, और फिर संविधान बनाने का क्या क्या प्रोसेस हुआ, कौन से कमेटी का यानी कि समिति का अध्यक्ष कौन था, कितना क्या हुआ, कौन कौन से एक्ट पारित हुए, इसको हम लास्ट में जानेंगे। पहले हम भाग को जान लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला भाग है हमारे पास भाग एक। शुरुआत तो एक से ही करेंगे हम, है ना। तो पहला भाग एक में क्या बताया गया है यहाँ पे कि भारत जो है राज्यों का संघ है, the union and its territory, ठीक है, इसमें बताया गया है। तो जो भाग एक का जो आर्टिकल है ना, ये आर्टिकल एक से लेकर चार तक है, आर्टिकल एक से चार तक है। तो आर्टिकल एक कहता है, अनुच्छेद एक कहता है कि भारत राज्यों का संघ है। इसका मतलब क्या है, देखिए, भारत राज्यों का संघ है, इसका मतलब ये है कि यूनियन ऑफ स्टेट्स है इंडिया। देखिए, संघ का मतलब दो तरीके से होता है। एक तो यूनियन होता है, जैसे इंडिया है, इसमें कोई भी राज्य चाहे तो भारत से अलग नहीं हो सकता। लेकिन दूसरा फेडरल होता है, इसका मतलब भी संघ होता है। जैसे कि यूएसएसआर था रसिया, जो कि उन्नीस सौ बानवे में पंद्रह टुकड़ों में अलग हो गया, ठीक है। तो ये यूएसएसआर हुआ करता था। इसमें कोई राज्य अगर चाहे तो अलग हो सकता है, लेकिन इंडिया में कोई क्या कोई राज्य अलग हो सकता है? बिल्कुल नहीं हो सकता। अगला है कॉन्जेडरल। कॉन्जेडरल का मतलब होता है परिसंघ। जैसे आज यूएसए है, अमेरिका है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, ठीक है, तो ये है, इसमें से कोई भी राज्य चाहेगा तो अलग हो सकता है। जैसे अमेरिका है, उसके पचास राज्य हैं, उनमें से कोई भी राज्य अगर चाहे कि उससे अलग हो जाऊँ तो आराम से हो सकता है, ठीक है। तो इंडिया को बताया गया इंडिया क्या है, राज्यों का संघ है, यूनियन ऑफ स्टेट्स है, ठीक है। अगला है कि हमारे भारत में इस समय अट्ठाईस राज्य हैं, आठ यूनियन टेरिटरीज हैं, केंद्र शासित प्रदेश, और अर्जित क्षेत्र हमारे पास जीरो है। एक था जो कि सिक्किम था, हालांकि उसको तो अब पूर्ण राज्य का दर्जा मिल गया, तब तो स्टेट में चला गया है वो, है ना। तो ये चीज़ें हैं। एक बार हम राज्यों को एक बार देख लेते हैं और यूनियन टेरिटरीज को एक बार मैप पे।
तो यहाँ पे है हमारे सामने अर्थ, और हम अर्थ पे चलते हैं पहले भारत पे। तो इंडिया, ये है अफ्रीका, और यहाँ पे है इंडिया, ऑस्ट्रेलिया के ऊपर। हम्म। तो ये है अपना इंडिया यहाँ पे। और इंडिया में जो राज्य हैं वो अट्ठाईस है इस समय, राइट। तो राज्यों को तो I think ज़्यादा समझने में आपको इशू नहीं होगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। फिर भी हम एक बार यहाँ से देख लेते हैं लाइन से, ठीक है। थोड़ा सा मैं इसे जूम आउट कर देता हूँ। हम्म। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे केरला है, तमिलनाडु है, आंध्र प्रदेश है, कर्नाटका है, गोवा है, तेलंगाना है, राइट। तो यहाँ पे कितने हो गए, one two three four five six seven, सात हो गए। आठवें नंबर पे हमारे पास महाराष्ट्र है, राइट। ऐसा नंबर एक नंबर पे है, मतलब आठवां हमारे पास महाराष्ट्र हमने देखा। फिर हमने ओडिशा देखा नौवें नंबर पे, गुजरात है दसवें नंबर पे, ग्यारहवें पे एमपी है, बारहवें पे यहाँ पे छत्तीसगढ़ है, ठीक है। नंबर छोड़ते हैं बस ऐसे, छत्तीसगढ़ है। फिर यहाँ पे झारखंड है, बिहार है, उत्तर प्रदेश है, राजस्थान है, और हम फिर थोड़ा सा ऊपर जाएंगे तो उत्तराखंड है, हिमाचल प्रदेश है, पंजाब है, हरियाणा है, राइट। तो ये राज्य हैं। ऊपर अभी जम्मू कश्मीर और लद्दाख है, लेकिन केंद्र शासित प्रदेश है, इसको हम बाद में देखते हैं, ठीक है, इनको हम बाद में देखते हैं। फिर हम इधर नॉर्थ ईस्ट के राज्यों के साइड में आते हैं। तो सबसे पहले हमें मिलेगा यहाँ पे सिक्किम, यहाँ पे सिक्किम है। फिर यहाँ पे मेघालय मिलेगा आपको, ये मेघालय है, एक सेकंड जूम करता हूँ खुद दिखेगा, मेघालय है, ठीक है। फिर असम है यहाँ पे, और फिर हम इधर नीजर नीचे के साइड में आएंगे तो यहाँ पे मणिपुर है, मिजोरम है, त्रिपुरा है, ठीक है। फिर हम थोड़ा सा अगर ऊपर जाएंगे इधर तो नागालैंड है और अरुणाचल प्रदेश है यहाँ पे, ठीक है। तो ये अपने क्या है, भारत में राज्य हैं सारे। इसके सिवा जो केंद्र शासित प्रदेश है हमारे यहाँ वो आठ हैं, वो कौन कौन से हैं देखिए, एक तो लद्दाख हो गया यहाँ पे, और दूसरा हमारे पास जम्मू कश्मीर हो गया, तो ये दो हो गए। तीसरा है हमारे पास चंडीगढ़, राइट, जो पंजाब और हरियाणा के बॉर्डर के साइड में इधर होगा, एक सेकेंड, चंडीगढ़ ये रहा, ठीक है, तो चंडीगढ़ है यहाँ पे। चौथा हमारे पास दिल्ली है, चौथा यहाँ पे, राइट। पांचवा हम देखेंगे तो दादर और नागर हवेली, दमन और दीव है। ये पहले एक ही अलग अलग हुआ करते थे, अब इनको एक कर दिया गया, दादर और नागर हवेली, दमन और दीव को। तो ये मिल जाएंगे कुछ गुजरात और इधर मुंबई के इलाकों में इधर करके, तो ये हो गए दादर और नागर हवेली, दमन और दीव, ठीक है, पांचवे। छठा आपको दिखेगा यहाँ पे लक्षद्वीप, जो लक्षद्वीप है यहाँ पे इंडिया का, और ये काफ़ी छोटा है, इस पे छोटे छोटे बत्तीस आइलैंड है, ज़्यादा पर तो इंसान रहते ही नहीं है, तो बत्तीस आइलैंड मिल जाएगा यहाँ पे।
मतलब नंबर नहीं याद रखना है, मतलब ये वो तो हम ज्योग्राफी में देखेंगे, लेकिन इसमें बत्तीस जो है आइलैंड है छोटे छोटे, और इसी में बना हुआ है अपना अंडमान निकोबार, सॉरी माफ़ करना, लक्षद्वीप। यहाँ पे अंडमान निकोबार तो हालांकि इधर है, इसमें काफ़ी सारे आइलैंड है, दो सौ से भी ज़्यादा है। तो यहाँ पे अंडमान निकोबार है, ये भी है एक अपना। और फिर पांडुचेरी है, तो आपको यहाँ पे जूम करने पे हमें दिखाई देगा, ये रहा पांडुचेरी। तो ये अपने केंद्र शासित प्रदेश है, अर्जित भूमि तो कोई हमारे पास फिलहाल है नहीं। तो हमारा अनुच्छेद एक जो है, आर्टिकल एक है, इसके बारे में हमने देख लिया कि इसमें किस तरीके से कैसे क्या है, ठीक है। अब हम देखते हैं अनुच्छेद दो, आर्टिकल दो। इसमें बताया गया है कि संसद के पूर्व अनुमति पर, मतलब संसद से पहले अनुसूचित करके और किसी भी विदेशी राज्य को भारत में मिलाया जा सकता है। उदाहरण के लिए पैंतीसवां संविधान संशोधन करके सिक्किम को भारत का सह राज्य बना दिया गया था, राइट। और फिर छत्तीसवां संविधान संशोधन करके सिक्किम को भारत का पूर्ण राज्य बना दिया गया। और भारत सिक्किम का पूर्ण राज्य जो है, आ, मतलब सिक्किम जो है भारत का पूर्ण राज्य बना, कब बना? सोलह मई उन्नीस सौ पचहत्तर को बना। और सिक्किम उस समय भारत का बाईसवां नंबर का राज्य बना था, ठीक है। तो ये काम हमने किया था इसी आर्टिकल का प्रयोग करके, ठीक है। इसके बाद का जो आर्टिकल है आर्टिकल तीन, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे बहुत बार क्वेश्चंस देखे गए हैं। तो अनुच्छेद तीन में बताया गया है कि संसद अगर चाहे तो राष्ट्रपति के पूर्व अनुमति से किसी भी राज्य के सीमा में, यानी कि उसके बॉर्डर में, उसके क्षेत्र में और उसके नाम में कोई भी बदलाव कर सकती है, या तो घटा सकती है, बढ़ा सकती है, टोटली उसके ऊपर डिपेंड करता है कि वो क्या करना चाहती है और किस बेस पे करना चाहती है। लेकिन ये करने का अधिकार पूरी तरीके से दिया गया है संसद को। संसद में कौन आता है? लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति, ठीक है। तो ऐसा संसद चाहे तो कर सकती है, ठीक है। अब ये काम बहुत बार हुआ है और होता रहता है, ठीक है। जैसे उदाहरण के लिए आप देखेंगे तो शुरुआत में क्या किया गया कि मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ को अलग किया गया एक नवंबर सन दो हज़ार को। ऐसे ही फिर क्या किया गया कि आठ नौ नवंबर से नौ नवंबर सन दो हज़ार को उत्तराखंड को बना दिया गया यूपी से अलग करके, बिहार से अलग करके झारखंड को बना दिया गया पंद्रह नवंबर सन दो हज़ार को, और आंध्र प्रदेश से अलग करके तेलंगाना को बना दिया गया दो जून सन दो हज़ार चौदह को। इस तरह से किया गया। इसके सिवाय आप देखेंगे तो दादर और नागर हवेली, दमन और दीव ये एक ही हुआ करते थे। इन दोनों को अब अलग अलग कर दिया गया है और इन दोनों को अलग अलग कर दिया, सर माफ़ करना, दोनों को एक कर दिया गया है, दोनों अलग अलग हुआ करते थे तो इन दोनों कर दिया गया है छब्बीस जनवरी दो हज़ार बीस को। तो इन दोनों को एक कर दिया गया है, शुरुआत में जो अलग अलग हुआ करते थे, ठीक है। तो ये काम हमने कर दिया है। अगला है आर्टिकल चार।
आर्टिकल चार में क्या किया गया है, बताया गया है कि कोई भी चाहे तो आर्टिकल 368 का प्रयोग करके अनुच्छेद दो यानी कि आर्टिकल दो और आर्टिकल तीन में बदलाव नहीं कर सकता। आर्टिकल दो और तीन में कोई बदलाव नहीं कर सकता, जैसे ये है ऐसे ही रहेंगे। जो इस संशोधन करने की प्रक्रिया है ना, ये आर्टिकल 368 से होती है, तो ये हम नहीं कर सकते इसको आ, मतलब कि इसका यूज़ करके, ठीक है, ये इसमें बताया गया है। जनरली साधारण बहुमत से हम क्या कर सकते हैं, पास कर सकते हैं साधारण बहुमत से। वैसे जो आ, पास करने की प्रक्रिया है ना, संशोधन करने की, वो तीन तरीके से बताई गई है आर्टिकल 368 के थ्रू। एक है साधारण बहुमत, एक है विशेष बहुमत और एक है विशेष बहुमत और प्लस में आधे से ज़्यादा राज्यों की सहमति। भारत में जितने भी राज्य हैं उनमें आधे से ज़्यादा राज्यों की सहमति, ठीक है। तो एक विशेष बहुमत प्लस आधे से ज़्यादा राज्यों की सहमति, जैसे जीएसटी में हुआ था। लेकिन यहाँ पे है कि साधारण बहुमत सिर्फ फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा वोटों से पास कीजिए और फिर उसके बाद ये हो जाएगा, बन जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से इसमें है। तो होपफुली ये समझ में आया होगा कि इसमें क्या है कि अगर हमें दो में और तीन में कुछ भी करना है तो ये सिर्फ साधारण बहुमत से हम कर सकते हैं। साधारण बहुमत लाना है और राष्ट्रपति को बात मानना ही पड़ेगा, क्योंकि आपको पता है कि राष्ट्रपति के पूर्व अनुमति से ही लाया जाता है, ठीक है। तो फिर राष्ट्रपति बाद में मना करें, ऐसा कुछ हो ही नहीं सकता। और इसके लिए हमें लिस्ट एक और चार यानी कि अनुसूची एक और चार में भी बदलाव करना पड़ेगा, अगर हम कोई बदलाव करेंगे किसी भी राज्य की सीमा वगैरह में कुछ भी ऐसा करेंगे तो, ठीक है। अब आगे एक और चीज़ देखिए, शुरुआत में इंडिया काफ़ी बड़ा हुआ करता था, शुरुआत में इंडिया काफ़ी बड़ा था, ठीक है। इंडिया यहाँ अफगानिस्तान से लेके पूरा ये सब था, म्यांमार वगैरह भी था, ये सब तो खैर था ही, ठीक है, पूरी तरीके से था। तो यहाँ पे जो अफ़गानिस्तान है ये अठारह सौ तिरानवे में भारत से अलग हो गया और भारत और अफ़गानिस्तान के बीच में एक रेखा बन गई, डुरंड रेखा, ठीक है। फिर इसके बाद ये जो म्यांमार है ये 1935 में भारत से अलग हो गया, मतलब इसको अंग्रेजों ने भारत शासन अधिनियम 1935 से अलग कर दिया इसको। फिर पाकिस्तान और इंडिया को उन्नीस सौ सैंतालीस में अलग कर दिया गया और फिर पाकिस्तान से बांग्लादेश अलग हो गया 1971 में। और फिर अगर नया कुछ कहीं होगा तो जो पाकिस्तान का इधर का इलाका है बलूचिस्तान वाला, ये जो भाग दिखाई दे रहा है अभी आपको, ये ये बलूचिस्तान है, ठीक है। इस वाले इलाके में अगर कुछ बदलाव होगा तो ऐसा हो सकता है कि इस वाले इलाके में कुछ ऐसा बदलाव देखने को मिले और एक नया देश इधर बन सकता है, ऐसा हो सकता है, राइट। तो बहुत सारे इसके टुकड़े हो चुके हैं ऑलरेडी पहले से, लेकिन उनमें से कोई भी राज्य अगर भारत में मिलना चाहे तो अगर मिलेगा तो आसानी से हो सकता है। लेकिन अगर भारत सरकार चाहे कि कोई ज़मीन का टुकड़ा किसी और को दे दे या अदला बदली करके उनका कुछ ले ले तो बहुत आसान है। लेना तो आसान है, आर्टिकल दो का था, लेकिन देना बहुत मुश्किल है, ठीक है। किसी भी विदेशी से अगर अपना ज़मीन की अदला बदली भी करनी है या फिर देना है तो बहुत मुश्किल। इसलिए क्या चाहिए, स्पेशल बहुमत चाहिए, विशेष बहुमत चाहिए, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया था। वो विशेष बहुमत क्या होता है कि लोकसभा राज्यसभा पास करेगी। कैसे पास करेगी, फिफ्टी परसेंट से नहीं, दो तिहाई से, यानी कि 66 परसेंट से ज़्यादा से लोकसभा राज्यसभा पास करेगी, फिर राष्ट्रपति उस पर साइन करेंगे, फिर उस विधेयक को पास माना जाएगा। जैसे हाल फिलहाल में अभी अभी हुआ था 2018 में सौवां संविधान संशोधन हुआ था, संविधान संशोधन नंबर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट नंबर 100। और इसमें क्या किया गया कि भारत और बांग्लादेश के बीच में कुछ ज़मीन विवाद था, तो उसको क्या किया गया, कुछ सुलझाया गया, कुछ ज़मीन को लिया गया, कुछ को दिया गया। तो इसके लिए संशोधन करना पड़ा, विशेष संशोधन। मैंने बताया था कि तीन तरह से संशोधन होता है संविधान में, एक होता है साधारण, दूसरा होता है स्पेशल और तीसरा होता है स्पेशल प्लस में फिफ्टी प्लस परसेंट राज्यों की सहमति जो स्टेट्स हैं इंडिया में। तो इसे किया गया। अब देखिए थोड़ा सा हम हिस्ट्री देखते हैं इसका। शुरुआत में हमारे देश में देसी रियासतें जो थी, प्रिंसली स्टेट्स जो थी, वो बहुत सारी थी, पाँच सौ बावन थी, फाइव फाइव टू इतने के आसपास थी। और ये काफ़ी बिखरी हुई थी जब अंग्रेज जो है भारत को छोड़ने वाले थे। उस समय तीन लोग आए सामने, सरदार पटेल, लॉर्ड माउंटबेटन, ये ब्रिटेन के ही थे और ये भारत में अंग्रेज़ों के आखिरी जो थे गवर्नर जनरल थे और आज़ादी के बाद भी इनको गवर्नर जनरल बनाया गया था हालांकि, ठीक है। और दूसरा है वी बी मेनन। ये तीनों के तीनों जो थे काफ़ी कोशिश किए और इनमें सबसे ज़्यादा रोल सरदार पटेल का रहा, जो कि इन सब राज्यों को एक करने में इन्होंने अहम भूमिका निभाई, इसीलिए इनको लौह पुरुष भी कहा जाता है। तो ज़्यादातर राज्य तो मिल गए, अलग-अलग पैतरे अपना के उन्होंने अब कर लिया, लेकिन कुछ एक राज्य ऐसे थे जो कि दिक्कत कर रहे थे। जैसे उस समय अगर देखा जाए तो अजमेर भी दिक्कत कर रहा था, अजमेर भी पाकिस्तान की तरफ और, और जैसलमेर जो वगैरह इलाका है जैसलमेर का, वो पाकिस्तान की तरफ जाने वाला था। लेकिन फिर उस समय सही समय पे सरदार पटेल जी ने दिमाग का यूज़ करके उसको इंडिया में रखा। अब देखिए एक जूनागढ़ है, ये गुजरात में है, जो गुजरात का इलाका है, ठीक है, इधर के इलाके में है, और ये पाकिस्तान में जाना चाहता था यहाँ का जो सुल्तान था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। वहाँ पर जनमत संग्रह करा के और उसे भारत में मिला दिया गया। हालांकि ये भाग गए थे, चले गए थे पाकिस्तान में। अगला है हैदराबाद। हैदराबाद को मिलाने के लिए भी काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ी। यहाँ का जो निज़ाम था वो बिल्कुल खिलाफ था, वो मान ही नहीं रहा था, वो सीधा सीधा लड़ाई पे उतारू हो गया था और उसने पाकिस्तान को यहाँ तक कि काफ़ी पैसे भी दे, काफ़ी हेल्प भी कर दिया था और उधर जाना भी चाह रहा था। तो पुलिस कार्रवाई के दम पे हैदराबाद को भारत में मिला दिया गया और इसके लिए ऑपरेशन पोलो लॉन्च किया गया था। इसमें पुलिस वाले के ड्रेस में आर्मी के लोगों को भेजा, भेज के और वहाँ पे इसके बल पे अपना लिया गया था, हैदराबाद को मतलब भारत में मिला लिया गया था। तो इसके लिए ऑपरेशन पोलो था, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद बारी आती है जम्मू एंड कश्मीर की। जम्मू एंड कश्मीर का जो है विलय पत्र असेसन के ऊपर कर लिया गया था। उस समय जो वहाँ के राजा थे महाराजा हरि सिंह थे, तो इन्होंने इसे किया था। तो इसको जो हस्ताक्षर किया इन्होंने वो 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को किया।
और फिर बाद में जम्मू कश्मीर का एक अलग से संविधान बना 26 नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को। और जब ये संविधान बना 26 नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को, तो इसी के थ्रू ही ये इनका संविधान चलता रहा। और फिर अभी अभी आके आर्टिकल 370 ख़त्म किया गया है, तो ये संविधान भी ख़त्म हो गया है जम्मू कश्मीर का। हालांकि 370 का ए आर्टिकल आज भी है, इसका मतलब होता है कि जम्मू कश्मीर भारत का अंग है, तो ये तो खैर रहेगा ही, लेकिन आर्टिकल 370 जो था मैंने उसको ख़त्म कर दिया गया है। ठीक है, तो ये इसके बारे में था, इसकी हिस्ट्री थी। ठीक है, तो अब हम समझते हैं थोड़ी सी चीज़ें और इसके बारे में। देखिए, शुरुआत में जो राज्य थे ना, वो चार भागों में बटे हुए थे। पहला ब्रिटिश प्रोविंस, दूसरा प्रिंसली स्टेट्स, तीसरा कमिश्नरी स्टेट्स और चौथा केंद्र शासित प्रदेश। केंद्र शासित प्रदेश यानी कि यूनियन टेरिटरीज। ठीक है, ये चार तरीके से ये बटे हुए थे, लेकिन अभी ऐसे एग्जिस्ट नहीं करते हैं। सातवां संविधान संशोधन में काफ़ी सब खत्म हो गए, दो ही तरीके से हैं, या तो इंडिया के स्टेट है या फिर यूनियन टेरिटरीज हैं। ठीक है, तो सबसे पहले एक आयोग बनाया गया था, उस आयोग का नाम था इसके धार आयोग। इन्होंने 1948 में इनको बनाया गया और इन्होंने कहा कि नहीं, हमें राज्यों का बंटवारा नहीं करना चाहिए, इन्होंने मना कर दिया। फिर एक जेवीपी कमेटी बनाई गई, जवाहरलाल नेहरू, बीपी मेनन और पटेल जी, सरदार पटेल जी, इन तीनों के रूप में। और इस कमेटी ने भी अपना रिपोर्ट दिया उन्नीस सौ उनचास में, अड़तालीस हो गया, उन्नीस सौ उनचास में बनाया गया था 1948 में, और इसने भी मना कर दिया, कहा कि नहीं, हमें नहीं करना चाहिए। फिर एक सज्जन थे, ठीक है, इनका नाम था, यहाँ पे कुछ गलत हो गया है, एक सेकंड में दिखाता हूँ। इनका नाम था पेट्टी श्री रामलू, इनका नाम जो था वो था पुट्टी श्री रामलू। और इन्होंने ही अनशन करना शुरू कर दिया और इनके अनशन से ये हुआ कि छप्पन दिन तक ये अनशन पे रहे और अंठानवे दिन इनकी क्या हो गई, मृत्यु हो गई। इससे आंध्र प्रदेश के लोगों में गुस्सा और ज़्यादा भड़क गया, जो तेलुगु भाषी लोग थे, और इसकी वजह से सरकार को घोषणा करनी पड़ी कि हाँ, आंध्र प्रदेश राज्य को बनाया जाएगा, मतलब उस आंदोलन को शांत करने के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे है इनकी मृत्यु की जगह और तारीख, 15 दिसंबर उन्नीस सौ बावन को इनकी मृत्यु हुई थी चेन्नई में, जो उस समय मद्रास प्रेसिडेंसी के अंदर में आता था। ठीक है, तो जैसे ही इनकी मृत्यु हुई, फिर इसके बाद घोषणा कर दिया पंडित नेहरू ने। तो ये बात आप ध्यान रखना कि भाषा के आधार पे बना हुआ पहला राज्य वो है आंध्र प्रदेश। ठीक है, हालांकि इसको डॉक्यूमेंट्री प्रॉपर तरीके से उन्नीस सौ तिरपन से उन्नीस सौ छप्पन तक बनाया गया, उन्नीस सौ छप्पन में ही मिला, लेकिन मैंने की घोषणा कर दी गई थी। तो एक आयोग बनाया गया, उस आयोग का नाम था फजल अली आयोग। तो फजल अली आयोग ने क्या किया यहाँ पे कि फजल अली आयोग ने घोषणा कर दी कि ठीक, सॉरी, फजल अली आयोग को बनाया गया और इसने अपना काम शुरू किया।
और इसका गठन किया गया था उन्नीस सौ तिरपन में और इसने अपना रिपोर्ट दिया उन्नीस सौ छप्पन में। और इसने कहा कि हाँ, हम भाषा के आधार पर राज्यों को बना सकते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं होगा कि एक भाषा को बोलने वाला व्यक्ति दूसरे राज्य में नहीं रह सकता। जैसे उदाहरण के लिए मान लीजिए कि यहाँ पे केरल है। केरल में जो लोग हैं वो आम लोग जो है जनरली मुख्य रूप से लोग मलयालम बोलते हैं, लेकिन तमिलनाडु का बॉर्डर का इलाका है तो हो सकता है कि कोई व्यक्ति यहाँ पे तमिल भी बोलने वाला हो, तो क्या ये लोग इसमें नहीं रह सकते? ऐसा तो नहीं है ना, ये लोग इसमें भी रह सकते हैं। तो बोला कि ऐसा हो सकता है, लेकिन हमें मेन भाषा को ना देख के, भाषा के आधार पे बना तो सकते हैं, लेकिन हमें मेन जो सुविधा देखना चाहिए ना, प्रशासनिक लेवल पे देखना चाहिए कि प्रशासनिक सुविधा किस तरीके से हो रही है। ठीक है, एडमिनिस्ट्रेटिव जो चीज़ें हैं वो क्या आसानी से हो पा रही है, उसके आधार पर ही हमें इसको बनाना चाहिए। तो ये बात किसने कहा था? फजल अली आयोग ने। तो फिर इसी के आधार पे इसे क्या किया गया, बनाया गया। और उस समय इन्होंने क्या किया, पंडित नेहरू ने, उन्होंने संशोधन करवाया संविधान में। सातवां नंबर का संविधान संशोधन हुआ उन्नीस सौ छप्पन में, और चौदह राज्य बनाए गए और छः केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए। ठीक है, उस समय कर दिया गया। लेकिन तब से अब तक देखा जाए तो राज्यों की संख्या डबल हो गई है और इसकी संख्या भी अभी ज़्यादा है, आठ है, है ना। तो इसमें क्या किया गया, 1960 में फिर से बदलाव हुआ। जो उस समय की बम्बई प्रेसिडेंसी थी उसको दो भाग किए गए और उसमें से एक जो है गुजरात बना और फिर महाराष्ट्र बना 1960 में। और फिर जो थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है वो है 1966 का, जो कि शाह आयोग है। शाह आयोग जो है 1966 में बना था और इसने पिप्सू यानी कि Patiala and East Punjab states union में बदला, इनको मतलब क्या किया, बांटा। जैसे देखिए, जैसे ये है ना इंडिया, तो यहाँ पे आप आएंगे तो यहाँ पंजाब का इलाका है राजस्थान के ऊपर। तो जो पंजाब का इलाका है ना, हरियाणा पंजाब, तो पंजाब का ज़्यादातर इलाका जो है पाकिस्तान में चला गया है और हमारे पास जो है पूर्वोत्तर पंजाब है, तो इसलिए उसको बोलते हैं ईस्ट पंजाब और बाकी पटियाला। तो ये काफ़ी बड़े तरीके से फैला हुआ था और इसमें असुविधा हो रही थी और इसकी मांग भी काफ़ी ज़्यादा थी, तो शाह आयोग को बनाया गया था। तो इन्होंने इसको चार भागों में बांट दिया। हिमाचल प्रदेश को पहाड़ी इलाकों के लोगों के दे दिया, पंजाब जो पंजाबी बोलने वाले लोग थे, हरियाणा जो हरिया मतलब कि हिंदी बोलने वाले जो लोग थे, और चंडीगढ़ दोनों की कॉमन कैपिटल बना दिया, दोनों को संयुक्त राजधानी बना दिया गया। और ये विवादित भी था, दोनों इसको चाह रहे थे, इसलिए इसको क्या किया गया, केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। तो यहाँ पे ऐसे करके ये ख़त्म हो गया। तो यहाँ पे ख़त्म होता है। हम मिलेंगे अब अगले वीडियो में, उसमें हम करेंगे आ, नागरिकता के बारे में, क्योंकि भाग दो में नागरिकता है, तो उसको हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नागरिकता के साथ। Till there, bye bye and take care.